जय हिंद, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। ये हमारा दूसरा वीडियो है क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ में। पहले वीडियो पर आपने बहुत ही शानदार प्यार दिया था, अच्छे खासे लाइक्स आए थे और वीडियो भी हमारा अच्छा चल रहा है। आपने जो क्वेश्चन पूछे थे उसके मैंने आंसर दिए थे, आप सबको आंसर्स बहुत ही पसंद आए, इसी के कारण हम आज दूसरा वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आपको भी किसी भी तरीके के क्वेश्चन है Mutual fund के बारे में या फिर आपका इन्वेस्टमेंट साइकोलॉजी के बारे में या फिर करंट मार्केट सिनेरियो के बारे में, तो आप हमें कमेंट में लिख के बता सकते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Somanth Mishra जी पूछ रहे हैं, Sir STCG Tax kaise pay karna hai, पूरा Detailed video चाहिए please. देखिए, STCG जो है वो आपको अलग से पे करने की ज़रूरत नहीं रहती है। आप जब भी कोई ट्रांजैक्शन को एंड करते हैं तो उस समय आपका STCG है वो ऑटोमेटिकली कट हो जाता है और आपका जो बाद में जो अमाउंट आपके खाते में वापस आता है वो ऑलरेडी डिडक्ट होकर ही आता है। ये TDS type का है, इसमें आपको अलग से कोई टैक्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। Subhash joshi जी पूछ रहे हैं, Sir agar main 1 sal bad gold खरीदना चाहता हूँ, 1-2 लाख, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अगर SIP करना है तो कौन से SIP best होगा? देखो, अगर आपको SIP करनी है तो आपको दो चीज़ यहाँ पर कंसिडर करनी पड़ेगी। मैं यहाँ पर किसी भी तरीके का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। पहली चीज़ तो आपको यहाँ पर पहली बात पहली बात जो आपको यहाँ पर देखनी पड़ेगी कोई भी फंड लेने से पहले कि वो फंड ऑफ फंड कैटेगरी का फंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि फंड ऑफ फंड कैटेगरी के फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होता है। और दूसरी बात जो आपको फंड खरीदने से पहले कंसिडर करनी चाहिए, आप एक लिस्ट बना लो कौन से कौन से फंड्स अवेलेबल है मार्केट में जो कि फंड ऑफ फंड ना हो। उसके बाद जो फंड का एक्सपेंस रेशियो सबसे कम हो वो फंड के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप लिस्ट बना लीजिए, उसमें से देख लीजिए कि कौन से फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम लग रहा है, तो वहां से आप अपना इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। Pradeep pandey जी पूछ रहे हैं, Sir top up करना मतलब क्या होता है? ये जो क्वेश्चन पूछा है आपने वो है SBI balance advantage fund के अंदर। अभी बहुत सिंपल है, दो तरीके से इसके अंदर आप टॉप अप कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपकी SIP चल रही है तो उस समय top up SIP का भी एक ऑप्शन आता है। जैसे कि समझ लो कि आपने थाउजेंड रुपीज़ की SIP चल रही है और आपको टॉप अप करनी है अपनी SIP, तो आप टेन परसेंट के हिसाब से या फिर कोई एक फिगर डिसाइड कर लेते हो कि मुझे एक साल के बाद यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ का इंक्रीमेंट होता रहे। तो उसमें क्या होगा कि अगर आपका टेन परसेंट है, समझ लो कि थाउजेंड रुपीज़ की एस I P है और टेन परसेंट का यहाँ पर आपको टॉपअप करना है, तो नेक्स्ट ईयर जो आपकी एस I P कटेगी वो ग्यारह सौ की कटेगी। और दूसरा तरीका यहाँ पर आप फिगर के थ्रू भी कर सकते हो कि अगर आपने सौ रुपये डिसाइड किया है कि थाउजेंड के ऊपर अब से बढ़ना चाहिए, मतलब एक साल के बाद बढ़ना चाहिए, तो आपका वहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा कट होगा, मतलब ग्यारह सौ रुपये आपका कटना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आप फ्रीक्वेंसी भी चेंज कर सकते हैं, जैसे कि छः महीने के बाद टॉपअप हो या फिर क्वार्टरली टॉपअप हो या फिर टू ईयरली टॉपअप हो या फिर ईयरली टॉपअप हो, तो ये आप फ्रीक्वेंसी वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। Jayesh gehlot जी पूछ रहे हैं, I need a way to draw up a plan to set up for retirement while still earning passive income to meet my day to day need and also get charge less tax even while in a higher tax bracket. देखो, आपने यहाँ पर दो चीज़ बताई है कि आपको रेगुलर अर्निंग के साथ में यहाँ पर कम टैक्स कटे उस हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट करना है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ कर सकते हैं कि आपको एक अच्छा सीए पकड़ना पड़ेगा जो कि बहुत ही शानदार तरीके से अपना काम करता हो। जो, जो टैक्स लगने वाला है वो तो लगेगा, लेकिन अदर जगह पर जहाँ पर टैक्स हम बचा सकते हैं तो वो काम सीए ही कर पाएगा। अच्छे सीए को हायर करो, वो जो फीस माँगता है उसमें नेगोशिएट करो और उसके बाद आप अपना टैक्स ब्रैकेट देखो कि कहाँ पर आपको कितना टैक्स लग रहा है, उसमें सीए कितना कम कर सकता है, तो वो आप साथ में बैठ के डिसाइड करके ये प्लान कर सकते हो। फ्रूगल टाइम पूछ रहे हैं, index funds has been outperforming most portfolio and funds, but that depends on what sector grew the most in that period you are looking at. Funds, uh, fund managers exist for a reason. Passive investing is a good mix to have to bring your cost down. जी हाँ, आपने सही बताया कि पैसिव इन्वेस्टिंग मतलब इंडेक्स कैटेगरी के टाइप के जो फंड्स रहते हैं उसके अंदर अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारा एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम हो जाता है, जिसके कारण हमारा खर्चा कम होता है। लेकिन अगर आप एक्टिव इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्टमेंट करते हो, लेकिन अगर आप एक्टिव फंड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हो तो अगर फंड्स जो index fund है या फिर जो बेंचमार्क है उसको बीट करता है तो वो बहुत ही अच्छी बात है। तो आपको तो फ्रूगल टाइम यही बता रहे हैं कि फंड मैनेजर का काम वही होता है कि वो अपने बेंचमार्क को बीट कर सके। जी एकदम सही सोच रहे हैं आप फ्रूगल टाइम जी, बहुत ही शानदार आपका जो थॉट प्रोसेस है और साथ में आपने जो एनालिसिस किया है वो बहुत ही शानदार है।
P I C P I C S H H बोल रहे हैं, one doubt I have is on compounding in mutual funds, can you explain what is compounding in mutual funds versus stock. देखो, स्टॉक के अंदर जो compounding होता है वो एक अकेला स्टॉक करता है, बराबर। आज अगर जो प्राइस क्लोजिंग है उसके बाद दूसरे दिन पर वो कौन से प्राइस पर ओपन हो रहा है वो हुआ एक दिन का compounding. लेकिन mutual fund के अंदर ऐसा नहीं होता है। Mutual fund के अंदर एक ही फंड के अंदर अनेक स्टॉक हो सकते हैं, वो सब मिलकर किस तरीके से compounding करते हैं तो वो आपको देखना पड़ेगा। लेकिन जो दोनों के अंदर कॉन्सेप्ट है वो सेम ही है, कोई फर्क नहीं है। एनएवी को, अ, स्टॉक का जो प्राइस होता है उसी तरीके से फंड का एनएवी होता है, दोनों सेम तरीके से ही काम करते हैं। फंड का परफॉर्मेंस अलग होता है क्योंकि उसके अंदर अलग-अलग टाइप के बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, जबकि स्टॉक अकेला खुद परफॉर्म करता है तो उसके कारण हमें डिफरेंस देखने को मिल सकता है। इसके बाद इन्फाइनाइट माइंड पूछ रहे हैं, for small cap should we consider active manage fund और a small cap index fund. कोई भी अगर फंड के अंदर आप Investment करना चाहते हो, भले ही वो स्मॉल कैप है, मिड कैप है, लार्ज कैप है या फिर कोई भी टाइप का फंड, थीमेटिक कैटेगरी का भी फंड क्यों ना हो गया, आपको ये देखना है कि आपका फंड जो है वो बेंचमार्क को बीट करता है कि नहीं, अगर आप एक्टिवली मैनेज फंड के अंदर Investment करना चाहते हो। दूसरा, अगर आपको एक्सपेंस रेशियो बचाना है तो आप index fund के अंदर Investment कर सकते हो बिना कोई टेंशन के। अगर आपको Investment करना है तो आप index fund के थ्रू Investment करना स्टार्ट कर सकते हो। संदीप सिंह जी पूछ रहे हैं, Sensex में इन्वेस्ट करें या Nifty में? देखो, Sensex और Nifty दोनों अलग-अलग है, लेकिन यहाँ पर एक फ़र्क है। Sensex के अंदर मात्र 30 स्टॉक्स आते हैं, जबकि Nifty के अंदर 50 स्टॉक्स आते हैं। यहाँ पर डिफरेंस कितना हो गया, 20 स्टॉक्स का। Nifty के अंदर 20 स्टॉक्स ज़्यादा है, जबकि Sensex के अंदर मात्र 30 स्टॉक्स ही है। अब यहाँ पर आप एक बात नोटिस कर सकते हैं कि Sensex जो है वो थोड़ा कॉन्सेंट्रेटेड ज़्यादा है, जबकि Nifty के अंदर कॉन्सेंट्रेशन थोड़ा कम देखने को मिलता है, क्योंकि नंबर ऑफ स्टॉक्स Nifty के अंदर ज़्यादा है। तो अगर आपको कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो बनाना है तो Sensex के थ्रू Investment कर सकते हैं, या फिर अगर आपको डाइवर्सिफाइड Investment बनाना है, दो, होते तो दोनों ही डाइवर्सिफाइड है, लेकिन डाइवर्सिफिकेशन और भी ज़्यादा चाहिए तो आप Nifty के थ्रू Investment कर सकते हैं। यहाँ पर मेरा किसी भी तरीके का रिकमेंडेशन नहीं है, आपको जो ठीक लगे उसमें से आप अपना Investment करना स्टार्ट कर सकते हैं। आयन सिन्हा जी पूछ रहे हैं, sectoral funds is best for short duration, who knows economic cycle and how big money moves. I have ridden PSU, then infra, steel and pharma, right. जी हाँ, आप बहुत ही सही पकड़े हैं। जी हाँ, आपने बहुत ही शानदार यहाँ पर एनालिसिस बताया है और आपने जो कमेंट किया है उसके हिसाब से आपने प्रॉफिट भी निकाला है।
आपने पीएसयू को भी राइड किया जब पीएसयू अच्छा परफॉर्म कर रहा था, आपने इंफ्रा को भी राइड किया जब इंफ्रा अच्छा परफॉर्म कर रहा था, स्टील सेक्टर को भी आपने राइड किया और साथ में फार्मा सेक्टर को भी आपने राइड किया। अब दोस्तों आपको एक बात यहाँ पर कंसिडर करनी पड़ेगी कि थीमेटिक कैटेगरी के फंड्स बहुत ही शानदार तरीके से हमें रिटर्न्स देते हैं, लेकिन उनका कोई साइकिल होता है। वो साइकिल के अंदर, वो साइकिल को अगर आप कैच कर सकते हो तो बहुत ही शानदार रिटर्न निकाल सकते हो। Nifty फिफ्टी या फिर मिड कैप है या फिर स्मॉल कैप है, उससे भी ज़्यादा आप रिटर्न निकाल सकते हो। जैसे कि अगर रिसेंटली मैं बात करूं तो रिसेंटली डिफेंस का जो सेक्टर था उसने हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न दिया था। इसके पहले पीएसयू ने रिटर्न दिया, उसके पहले फार्मा ने रिटर्न दिया और उसके भी पहले IT ने रिटर्न दिया। तो ये जो साइकिल्स है तो वो आपको कैच करना पड़ेगा अगर आपको thematic fund के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है। अगर आपको ये समझ में आ गया कि नेक्स्ट साइकिल कौन सा चलने वाला है तो आप अच्छा खासा पैसा निकाल सकते हो उसके अंदर से। ओवर राइडिंग भी हो सकता है, जैसे कि एक साइकिल खत्म हो रहा होता है तो दूसरा साइकिल उस समय टेक ऑफ करता है, तो उस समय आप कंसीडर कर सकते हो या फिर आप वहां पर ध्यान दे सकते हो कि कौन सा अभी साइकिल चलने वाला है, कौन सा थीम यहाँ पर चलने वाला है। तो ये एक बहुत ही शानदार तरीका है, लेकिन ये जो काम है बहुत ही एक्सपर्ट मजे हुए लोग ये कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही मुश्किल है। इवन फंड मैनेजर्स को भी ये दिक्कत आती है कि नेक्स्ट कौन सा साइकिल को पकड़ना है। अगर आप ये कर पाते हो तो बहुत ही शानदार बात है। शीतल पटेल जी पूछ रहे हैं, बार बार पैसा विड्रॉ करने का मन करता है, क्या करूं? आप यहां पर सिंपल एक काम कर सकते हैं। यहां पर अगर आप इक्विटी फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ये जो आपका मन करता है बार बार पैसा निकाल देने का, तो आप एक काम कर सकते हो कि आपको जो ई एल एस एस टाइप के फंड है, टैक्स सेवर टाइप के फंड है, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर दो। अब इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने से क्या फ़ायदा होगा? एक तो अगर आपको मन करता है फिर भी आप पैसा विड्रॉ नहीं कर पाओगे, उसके पीछे का रीज़न ये है कि यहाँ पर तीन साल का लॉक इन पीरियड रहता है। लेकिन ये फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट से पहले आपको ये भी बात कंसिडर करनी पड़ेगी कि इन्वेस्टमेंट से पहले आपको कुछ पैसा इमरजेंसी के लिए साइड में रखना पड़ेगा, क्योंकि एक बार E L S S fund के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया तो आप तीन साल तक पैसों को निकाल नहीं पाओगे। ये बात आपको कंसिडर करके ही E L S S fund के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, टैक्स सेवर फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, नहीं तो आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है। दूसरा, अगर आपको ये मन करता है कि बार बार पैसा निकाल दूं तो एक काम करिए, आपके जो मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन है या फिर आपने जो लॉगिन किया हुआ है अपने लैपटॉप के अंदर या कंप्यूटर के अंदर, उसको बंद ही कर दो, पासवर्ड भूल जाओ। इसके कारण आप, आप ना देख पाओगे अपने पोर्टफोलियो को और ना निकालने का मन करेगा। ये सबके साथ ऐसे ही होता है कि जितना प्रॉफिट दिखता है ना उतना ज़्यादा अपने को पैसा निकालने का मन करता है और खर्चा करने का मन करता है। तो आपने, मैंने आपको दो तो मैंने आपको दो ऑप्शंस बता दिए, या आप ई एल एस एस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करो या फिर आपका जो पोर्टफोलियो है उसका यूज़र नेम और पासवर्ड भूल जाओ और नेक्स्ट टाइम आप लॉगिन ही ना कर पाओ, इस तरीके से आप कोई सेटिंग करो। नहीं तो आपको अगर बार बार मन करता है पैसा निकालने का, ये लॉन्ग टर्म के लिए सही नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए ही इन्वेस्टमेंट करना चाहिए।